अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम अपना उर्दू का काम कर रहे हैं। मेरे पास है उर्दू की अमली किताब, तो सफ़ा नंबर चालीस और इकतालीस खोलिए। ये है सफ़ा नंबर चालीस, रंग भरिए। रंग भरिए। हमने कायदे में जैसा कि पहले भी पढ़ा है, ये क्या है? हवेली। हे से हवेली, हे ह हवेली। ये क्या है? हे ह हलवा, हे हा हलवा। हे हा हुक्का, हे हा हुक्का। ये अक्सर आपने अपने बुज़ुर्गों के हाथ में देखा होगा या जब आप लोग गांव जाते हैं तो वहाँ आपने देखा होगा। आम तौर पर ये आम हालात में नहीं देखा जाता ज़्यादातर, बट इसका नाम है हे हा हुक्का। अब है सफ़ा नंबर इकतालीस। ये सफ़ा नंबर इकतालीस है। पहले आप तारीख और दिन लिखिएगा। नुक्तों पर लिखाई, हे और हे की आधी शक्ल, हे ह, हे ह, हे हा। पहले हम नुक्तों पर ट्रेस करके देखेंगे, नुक्तों पर लिखाई करके देखेंगे। ये तीर का निशान ऊपर की तरफ जा रहा है तो हम नीचे वाले नुक्ते पर रखते हुए ऊपर जाएंगे, फिर सीधी लाइन, फिर स्लाइडली और राउंड करते हुए लाइन से नीचे गए और फिर ऊपर आकर रुकना है। और इसके ऊपर कुछ भी नुक्ता नहीं होता। जैसे हमने पिछली दफ़ा भी नज़म पढ़ी थी, वो अभी हम दोहराते हैं। तिरछी लाइन, फिर एक तिरछी लाइन और फिर सामने की तरफ एक तिरछी लाइन और लाइन को जोड़ते ही रुक जाएंगे। जैसे हमने एक पहले नज़म पढ़ी थी, जीम के अंदर एक नुक्ता, चे के अंदर तीन नुक्ते, हे तो बिल्कुल खाली है, हे के सर पर एक नुक्ता। अब हम इसकी मश्क करेंगे। ऊपर जाएं, सीधी लाइन, स्लाइडली राउंड करते हुए ऊपर आ गए, तिरछी लाइन, फिर यहाँ और फिर सामने की तरफ एक लाइन और लाइंस के साथ जुड़ जाना है। हे और हे की आधी शक्ल, हे हा। उम्मीद करती हूँ कि आप इसकी मश्क करते हुए परेशान नहीं होंगे और याद रखिए कि लाइन से नीचे ज़रूर जाना है और राउंड करते हुए इस बात का ख्याल रखना है। लाइन से ऊपर अगर लिखेंगे तो वो गलत हो जाएगा। चलें अब इसकी लिखाई शुरू कीजिए। अल्लाह हाफिज़।